आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, आज मैं आपको आपकी रसोई में रखे, बेसन दोरा अपने चेरे की सुन्दर्ता कैसे बढ़ा सकते हैं, उसके बारे में मताना चाहूंगी, सबसे पहले आप एक कटोरी में दो बड़े चमबन बेसन के लिए उसमें एक चमच कच्चा दूद और थोड़ी सी अलदी मिलाकर एक उप्टन फैस पैक बना लें और उसे अपने चेरे पर लगाएं और 15-20 मिनिट बाद उसको हलके आतों से गुंगिले पानी से धोलें तो आ बेसन में चंदन पाउडर मिलाकर उसमें थोड़ी सी शैद मिलाकर एक उप्टन बनाएं उसको अपने चेरे पर लगाएंगे तो थोड़ी देर 15-20 मिनिट बाद उसको हलके आतों से गुंगने पानी से दोलेंगे तो आपके चेरे के महासे भी धीरे-धीरे कम हो जाएंगे बेसन में गुलाब जाल मिलाकर चेरे पर लगाने से चेरे की जूरियां कम होती है और चेरे की सुन्दरता बढ़ती है इसलिए बेसन में थोड़ा सब गुलाब जाल मिलाकर अपने पेस पर लगा सकते हैं बेसन नेच्रल ब्लीचिंग का काम भी करता है आप एक कटोरी में दो चमच बेसन लें और उसमें एक चमच आटा डालें थोड़ी से चुटकी बर हल्दी मिलाकर उसको फेस पेक बनाएं और उसके अपने चेरे पर हलके आतों से लगा लें और आदग गंटा बाद सूकने अपने चेरे की तोचा को साब बनाने के लिए और चिद्रों को डूक टाइट करने के लिए थोड़े सा खीरे का रस मिलाकर बनाएंगे खीरे कर लीजिए और उसको निचोड कर लीजिए तो उसमें से रस निकलाएगा उसको बेशन में मिलाकर आप फैस पैक बनाएंगे तो आपका चेरा सुंदर हो जाएगा और बिल्कुल एकदम चमक जाएगा अगर आपके चेरे की तोचा धूप से टैनिंग हो चुकी है तो आप बेशन में थोड़ा सा गुलाब जल आदा निबू का रस और थोड़ी से हल्दी मिलाकर एक फैस पैक बना लेजिए और उसको अपने चेरे पर लगाकर पंद्राव 20 मिन बाद गुन्गने पानी से अखेगा और ओज भरा दिखाईदेगा इसलिए आप घर बैठे थोड़े से उसमें वेशन से अपने फैस्टेक बना कर अपने चेरे को चमकदार सुंदर और जुरियों रहित बना सकते हैं धन्यवाल